हेलो एवरीवन, राधे राधे। कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे ही होंगे और स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Kusum Family vlog में। टाइम हो रहा है सुबह के नौ बज रहे हैं। तो गुड मॉर्निंग आप सभी को। नाश्ता वगैरह हुआ है या नहीं है मुझे कमेंट करके बताना। मेरा हो गया है, पेट पूजा हो गई है। एक्चुअली झाड़ू वगैरह लगा दी मैंने, डस्टिंग हो गई है घर में, बालकनी भी धो दी है। और उसके बाद में मैंने कल में रात में वीडियो पूरी सूट थी जो आज आप लोगों के पास जानी, लेकिन उसकी एडिटिंग वगैरह नहीं कर पाई, वो भी करी है जो कि अभी सेव चल सेव हो रही है, अपलोड होगी, उसके बाद आप लोगों के पास जाएगी। मैं इनकी दूसरी वीडियो शुरू करते हैं और अपनी जंग की तैयारियां करते हैं डेली रोज़ की तरह। आजकल वही रूटीन हो रहा है कि भाई सुबह को उठो, नाश्ता पानी चाय पानी करो और अपनी जंग के लिए तैयार हो जाओ। यही सब काम चल रहा है। और आप लोगों के घर में कैसा चल रहा है सब दीपावली की तैयारियाँ? उससे पहले तो करवा चौथ की तैयारियां चल रही होंगी, तो क्या क्या चल रही हैं आप लोग मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। इस बार गीता यहाँ नहीं है तो इस वजह से हमारे घर में करवा चौथ की कोई तैयारियाँ नहीं चल रही हैं। गीता रहती है तो हमेशा उसकी वजह से सारी तैयारियाँ हो जाती हैं, लेकिन नहीं, हाँ भाभी हैं, सरिता भाभी ने कल साड़ी पे फॉल लगा लिया और उन्होंने मतलब तैयारी करके रख ली है अपनी करवा चौथ की, तो उनकी तैयारियां मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। और साड़ी भी वो नई लेके आई हैं जो कि मैं आप लोगों को नहीं दिखा पाई हूँ। कल भी फॉल के टाइम पे नहीं, बहुत सुंदर है, मैं डिटेल में आपको, मैं भाभी को कल हंस रही थी तो बोल रही थी कि नहीं करवा चौथ वाले दिन ही तैयार होके दिखाऊंगी सभी को। <laughs> तो करवा चौथ वाले दिन दिखाएंगी वो सबको तैयार होके जो साड़ी है उसको। और उनका भी अभी थोड़ा चुटर पुटर का जो सामान है वो लेके आना है, कल बोल रही थी, क्योंकि अभी मेरा ही मतलब काम नहीं हो पा रहा है फ्री मार्केट का, दो तीन दिन से लगातार मार्केट जाना भी हो रहा है और घर का काम भी हो रहा है। तो कल वही हंस रही थी कि अपने काम से फ्री हो जाओ तो मेरा भी सामान दिलवा दो। मैंने कि चलिए, क्योंकि ईशू भी जा रही है ना साथ में, अगर ईशू ना जाती तो भाभी और मैं चले जाते, लेकिन ईशू का भी काम था क्योंकि उसको खुद को कपड़े भी लेने हैं, सबके कपड़े आ गए थे लेकिन ईशू के नहीं आए थे, तो ईशू भी शॉपिंग करके कल ले करके आ गई है। जो कि कपड़े आप लोगों को मैं बार बार वही वीडियो में बोल रही हूँ, सबको लास्ट में ही दिखाऊंगी, गांव जा कर के दिखाऊंगी। यहाँ पे मेरे पास अब थोड़े बहुत ही कपड़े बचे हैं, सब गांव जा चुके हैं क्योंकि गाड़ी से भाई गया था तो सारे कपड़े जितनी भी शॉपिंग हुई थी सब गांव चले गए, क्योंकि सतिये पे सबके रखे जाएंगे, क्या होगा क्या नहीं है वो सब मैं आप लोगों को बाद में ही दिखाऊंगी। लेकिन हाँ कल का यानी आज हो गई मतलब बृहस्पति का दिन, हाँ बृहस्पति है, इक्कीस तारीख है आज, इक्कीस अक्टूबर है और गन्नू का है बर्थडे, कल का बाईस अक्टूबर का है। तो कल ही मैं आप लोगों के साथ वीडियो डिटेल में शेयर करूँगी और जन्मदिन की उसको बधाई दूंगी। वैसे तो वीडियो मेरा या कल ही आप लोगों के पास हो सकता है बाईस में जाए या तेईस में, क्योंकि बाईस के लिए मैंने कुछ और सोचा है।
वीडियो भेजने के लिए। एक एक दिन हो सकता है ये आप लोगों के पास लेट पहुँचे। तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा क्या करवा चौथ की किस किस के यहाँ तैयारी। वैसे तो देखिए यहाँ हमारे साइड में तो सभी करवा चौथ मनाते हैं, साउथ में शायद थोड़ा बहुत नहीं है उधर, क्योंकि मैं गोवा रही हूँ तो वहाँ पे वो लोग नहीं बनाते थे। जो यूपी, पंजाब, हरियाणा यही साइड के लोग करवा चौथ का त्यौहार मनाते हैं। तो चलिए जंग की तैयारी कर लेती हूँ, बहुत लेट हो जाएगा करते करते। और सब्ज़ी वगैरह भी मैंने कुछ भी दोपहर के लिए नहीं बना के रखी है। कल गई थी मार्केट तो वहाँ से मंडी से थोड़ी सी सब्ज़ी भी लेके आ गई हूँ। और हाँ वो मैं विशाल मेगा मार्ट से जो सामान लाई थी, चलिए वो मैं आपको दिखा देती हूँ। और जो कि मैंने ही रखा हुआ है, बातों में मैं भूल गई, थोड़ी सा टाइम लगेगा, ज़्यादा नहीं, अभी दिखाती हूँ आपको। तो ये एक मैं पहले लेके आई थी ना, जो तेल का था, ये तेल डालने के लिए कर लीजिए, रिफाइंड डालने के लिए, जैसे यहाँ से ये कीप इस तरीके से ऐसे हट जाती है। मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। और मतलब ये डोरमेट से ना एकदम से ऐसा हो रहा है जैसे नए का जैसा ना वो निकलता है डस्ट टाइप का महक, क्योंकि धोने पड़ेंगे नए में से, ऐसे मुझे अजीब सा फील होता है, इसमें से अजीब सी महक आती है। जो इसका ये वाला हिस्सा होता है ना यहाँ पे, तो एक में मतलब दो लेके आई हूँ, ये वाले डोरमेट लेके आई हूँ, ये वाले विशाल मेगा मार्ट से। ये मुझे एक डोरमेट नाइन्टी नाइन का है, दो लेकर के आई थी, क्योंकि ये वाला जो कप इसका डोरमेट का ये वाला जो हिस्सा रहता है ना, ये इस पे ना जो बाथरूम वगैरह के सामने पैर वगैरह पोंछने में एकदम आसान रहता है। डोरमेट वो लेना चाहिए जहाँ पे आपके गीला मतलब होने वाला है, तो जो अच्छे से पैर पूछे, गीलापन सोख ले। और बच्चों के घर में तो खास करके तो ये वाला मैं लाई। जो मेरे पास पहले डोरमेट थे वो ईशू लाई थी, तो बच्चों को अभी उतना आइडिया नहीं होता है, तो उसने ध्यान नहीं दिया, तो वो क्या होता है उतने अच्छे से पैर नहीं पहुँच पाते थे। तो दो मैं लेके आई हूँ, एक ही मैं दिखा रही हूँ आपको, लेकिन दूसरा भी है। नाइन्टी नाइन में एक पड़ा। एक ये तेल वाला लेके आई हूँ मैं गाँव के लिए, मम्मी के लिए, उनके पास में दूसरे टाइप का है डब्बा, तो उसको ना डालने में ये रहता है इसको अच्छे से। तो ये है फिफ्टी नाइन का। और मैं ज़्यादा सामान मतलब जो लेने गई थी वो मिला नहीं, लेकिन हाँ फिर भी साढ़े आठ सौ का सामान मैं लेके आई हूँ। बाथरूम के लिए पटरी वगैरह ऐसे जो चुटर मुटर के सामान होते हैं वही सब लेके आ गई हूँ। और मैडम लेके आई हैं चार से पाँच चॉकलेट अपनी, मैंने कि इतने का मेरा सामान आया उतने की तेरी चॉकलेट आई है, तो उसकी चॉकलेट आ गई है। और मुझे गन्नू पिंकू याद आ जाते हैं दोनों चॉकलेट आने पर। मैंने कि तू आज अकेली अकेली खा रही है, दोनों होते तो एक एक दो दो उसको भी उन्हें भी हिस्से चाहिए। और पिंकू तो ऐसा है कि मुझे सारी दे दो, बुआ दीदी की और भाई की कुछ भी नहीं है, सारी मेरी है। वो उसको हर चीज़ सारी चाहिए, दूसरा मतलब हिस्सा नहीं देगा, कोई भी चीज़ होगी उसके लिए बोलेगा सारी। पाँच मिनट बात हो गई, चलिए काम कर लेते हैं। तो आ गई हूँ किचन में, और किचन के डब्बे सारे बाहर निकालूँगी। वैसे तो गंदा कुछ नहीं है क्योंकि गीता ने नवरात्रि में साफ़ सफाई की थी किचन की, और बस यहाँ पे जो पेपर वगैरह उन्हें हटा करके जो डब्बों में ना दालें वगैरह हैं, कुछ ख़त्म हो रही हैं, उन सबको भर के लगा दूँगी सेट। बाकी तो वैसे बंद है किचन तो डब्बे वगैरह ऐसा नहीं है कि कोई चिकने वगैरह कुछ हो रहे हैं, सब साफ़ सुथरा है। लेकिन इन सबको भर के एकदम सेट लगा के रख दूँगी सामान को दोबारा से। और वैसे भी किचन में जो रहता है ना, कितना भी आप साफ़ सफ़ाई कर लो, हर तीसरे दिन फिर भी मुझे तो ऐसा लगता है फिर पता नहीं कहाँ से सामान फैला फैला सा ही हो जाता है। और जो खाली डब्बे उन्हें भी एक साइड में करती जा रही हूँ, क्योंकि सारा सामान राशन का इशू लेकर के आई थी, आया हुआ रखा है जो कि डब्बों में भरना है इनमें। तो यहाँ मैं बस थक गई थी सच्ची में, पैर बहुत दर्द हो रहे हैं। तो बस चेयर रख रखी है, उस पर पैर रख के सिले पे बैठ के मैंने पहले यहाँ आराम से बैठ के सारा सामान भर देती हूँ डब्बों में, फिर उसके बाद मैं लगाऊँगी। ऐसा लग रहा है सुबह से ही ये घर शिफ्टिंग का जो मैंने सोचा था ना मतलब शिफ्टिंग ही समझ लीजिए एक तरीके से, क्योंकि देखिए घर जब हम शिफ्ट करते हैं तो सारा सामान इकट्ठा करके उसको पैक करना होता है। यहाँ पे सारा सामान एक जगह इकट्ठा किया है, उसमें सामान भरूँगी, फिर से वही उसी जगह पे लगा दूँगी। तो एक तरीके से घर साफ़ और शिफ्टिंग ही हो गई। और वैसे भी इस घर शिफ्ट करने का मुझे बहुत बड़ा एक्सपीरियंस है, क्योंकि नेवी में रह के और बाकी का इधर उधर रह कर के बहुत घर शिफ्ट किए हैं। तो बस अब ऊपर का जो एरिया था उसमें मैंने डब्बे वब्बे सब लगा दिए, नीचे का जो एरिया है इसको भी मैं सारा सामान पहले बाहर निकालूँगी। और कुछ ऐसा है एक्स्ट्रा सामान जो कि इस राशन का ये यूज़ भी नहीं हो पा रहा है और कुछ अचार एक्स्ट्रा हो रहे हैं तो उनको किसी को किसी को दे दूँगी। और यहाँ पे ये लोहे वाली कढ़ाई है जो मैंने काफ़ी टाइम पहले ख़रीदी थी, आप लोगों के साथ शेयर भी करी थी, जो कि इसमें कुछ भी नहीं बना है, मैंने सिर्फ इसको ख़रीद के और रख लिया है। यहाँ पे देखिए ये ना इसका मतलब जो होता है ऐसे दिखाऊँगी आपको, इसका ये टेढ़ा वाला कोना है भाग, ऐसे तो ज़्यादा गंदा नहीं हो रहा, हल्का फुल्का जैसे नीचे पोछा लगा दूँगी उसके बाद में मतलब साफ़ हो जाएगा। ये जो टाइल्स है फ्लोर, ये मैंने खुद लगवाई थी, बिल्डर ने लगा करके नहीं दी, उन्होंने तो ऐसे ही नीचे से और अंदर से देखिए वाइट वॉश भी किस तरीके से हो रखा है, बिल्कुल भी एकदम से काम अच्छा नहीं हो रखा है यहाँ पे। और ये जो किनारे किनारे है ना, वहाँ पे एकदम बिल्कुल किनारे पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे गैप था, फिर मैंने इसमें वाइट सीमेंट जो होती है वो भरी है ला करके, जिससे कि कॉकरोच वगैरह हैं ये सब ना पैदा हो जाए, क्योंकि ना किचन में सबसे ज़्यादा डर रहता है कॉकरोच का। तो बस वो कर दिया। अब इसमें पोछा लगा के और उसके बाद सामान लगाती चली आऊँगी। किचन बहुत ज़्यादा गंदे नहीं, क्योंकि इसको हटा के हमेशा लगाते रहते हैं, मन नहीं मानता बिल्कुल भी। ये लगता है कि दीपावली की सफाई होनी बहुत ज़रूरी है। तो सारी किचन यहाँ देख सकते हो पूरी मैंने एकदम से फैला रखी है। और ईसू है नहीं है यहाँ पे, मतलब गई है कॉलेज, कॉलेज गई हुई है, मैं ही हूँ, बच्चे भी नहीं है घर पे। और गीता आप लोगों को पता है गाँव ही गई हुई है और हिट लिया हुआ है थोड़ा थोड़ा स्प्रे मार के ना फिर सामान लगा दूँगी कि थोड़ा बहुत भी मच्छर वगैरह बारिश का सीज़न गया है ना तो एक वो होती है ना छोटी तितली सी उड़ने वाली, वो आज पता नहीं कहाँ से हो रही है, कोई कोई वो दिख रही है। तो बस इसके बाद में फिर ऐसा है कि महक नहीं होगी अलमारियों में। ऐसे तो खुलती रहती है, महक नहीं है, लेकिन जो कीड़े वगैरह का थोड़ा बहुत भी या फिर जैसे जा, ये मकड़ी वगैरह का जाले छोटे मोटे जो भी नहीं बना पाएँगे तो इसलिए स्प्रे करके और सारा सामान फटाफट से अब इसको पोंछ करके ऐसे ही लगा दूँगी। और कुछ पता है, मेरी आदत है ज़्यादातर, वैसे मुझे लगता है हाउस वाइफ जितनी भी लेडीज़ है, हम सबकी आदत है, सालों साल कोई चीज़ यूज़ ना हो, लेकिन उसको फेंक भी नहीं सकते, रखे हुए हैं संभाल करके, इसीलिए ये इतना कहते हैं ना कबाड़ खिट्टा हो जाता है। हर बार जब भी किचन साफ़ होगी, कुछ ना कुछ फेंकेगा, लेकिन नेक्स्ट टाइम तक तब फिर भी उसको हम इकट्ठा करके रख लेंगे। बहुत सारी चीज़ें मेरे पास ऐसी हैं जो गाँव में मैं घर घर गई थी ना, मम्मी को बोल रही थी कितना सारा सामान इकट्ठा करके रखा हुआ है, लेकिन यहाँ मैंने खुद सामान इतना सारा <laughs> इकट्ठा करके रखा है, ये लगता है कि इसकी भी ज़रूरत पड़ेगी, उसकी भी ज़रूरत पड़ेगी, चाहे हमें सालों ज़रूरत ना पड़े उसकी, लेकिन फेंकने का मन नहीं करता। फिर ये रहेगा, अरे ये चीज़ इतनी पुरानी है, ये चीज़ उससे ये यादें जुड़ी हैं, उससे वो यादें जुड़ी हैं, और कुछ सामान था जो मेरी मौसी की लड़की आई थी ना, और मतलब भाई आया था जब, तो मेरी मौसी जी ने बेसन भेजा था, ये भी अभी क्योंकि जब से मेरा टाइम ही नहीं लग पाया है यहाँ पे घर में मतलब आना जाना, क्योंकि मैं उन लोगों के साथ गाँव गई, फिर से गाँव चली गई, तो जो सामान है इसको सबको डब्बे में भर के भरूंगी। मौसी ने खूब सारा बेसन, देखिए काफ़ी सारा बेसन है, होगा दो ढाई किलो बेसन। तिल मेरी मौसी के यहाँ हो जाते हैं, उन्होंने तिल भी भेजे हैं खूब सारे, वो मैंने एक डब्बे में भर के रख दिए हैं, क्योंकि वैसे बोलते हैं तिल ज़्यादा ना किसी से ऐसे लेके नहीं खाने चाहिए, लेकिन मौसी बोल रही कि बेटियों को तो दान दिया ही जाता है, मतलब तो बेटी को दे सकते हैं, तो तुझे चिंता ना कर। और वैसे भी कितने साल हो गए हैं मतलब मौसी के यहीं से तिल आते हैं, क्योंकि मेरी मौसी के यहाँ पे तिल की पैदा मतलब फ़सल होती है, तो घर के तिल हो जाते हैं। तो अगर यहाँ बच्चे नहीं आते, मतलब मौसी की लड़की या भाई नहीं आता, तो गाँव में जैसे प्रोग्राम होगा तो मौसी वहाँ ज़रूर ज़रूर भिजवाती हैं। और एक सौंफ सौंफ जो होती है <laughs> वो भी मेरी मौसी ही भेजती है, मौसी के यहाँ से ही आती है हमेशा मेरे लिए। तो क्योंकि वहाँ पे मौसी के पास में भी मतलब सौंफ घर में हो जाती है, तो वही बोलेंगी फ़ोन पे कि तू रहना मत, मैं भिजवा दूँगी। तो अचार में या करेले वगैरह बनते हैं सब में, वो घर की और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और बेसन की तो मैंने मना करा था, मैंने कि रहने दो, क्योंकि मौसी ना चने इकट्ठे खरीद लेती हैं, जैसे एक दो कुंटल, उसके बाद में खूब सारा बेसन। तो मैंने कहा आपके भी मार्केट के चने, लेकिन फिर भी कहते हैं ना माँ मौसी, और मौसी भी तो माई जैसी है, इनको आदत होती है <laughs> चाहे हम खरीद रहे हैं लेकिन बेटी के लिए ज़रूर भिजवा देते हैं उसमें से।
तो मैंने मना करी थी मैं बेसन वगैरह परेशान ना करना, लेकिन फिर भी भिजवा दिया है। मौसी हमेशा कुछ ना कुछ ज़रूर भेजती हैं। अगर मेरे पास में कोई आ रहा है वहाँ से या मौसी के घर से मेरी मम्मी के पास भी कोई आना जाना हो रहा है, मौसी कुछ ना कुछ ज़रूर भेजती हैं वहाँ से। कई बार दालें वगैरह भी कुछ, अब बोल रही थी मूंग की दाल ये वो, मैंने की मूंग की दाल थोड़ी रखी है, मम्मी ने घर से भेजी थी। नॉर्मली घर में कोई दाल मूंग की नहीं खाते हैं, जो दल, दाल बनती है ना मूंग की, आपने देखा होगा कभी आज तक मेरी वीडियो में मूंग की दाल नहीं बनी, सिर्फ़ खिचड़ी में कभी या दही बड़े वगैरह बनते हैं, मैं तब यूज़ करती हूँ। तो मामी वगैरह भी दे देती हैं तो मम्मी के पास रखी थी, मम्मी ने भेजी है, वही रखी हुई है बहुत टाइम से। और मम्मी ने जो भेजी थी दाल, जैसी मैंने डब्बे में भरी है, वैसी की वैसी ही वो रखी है, अभी यूज़ भी नहीं हुई है, क्योंकि खिचड़ी मेरे अलावा घर में कोई नहीं खाता है। <laughs> तो मैं जब बनती है मतलब मैं ही खाती हूँ और कोई खाता नहीं, इसलिए फिर मैं भी आलस मार देती हूँ, मैं छोड़ो, मैं ही अकेले के लिए के पुलाव वगैरह ही बन जाता है। तो चलिए, टाइम भी बहुत हो गया है, ईसु कॉलेज चली गई, उसका खाना वगैरह नाश्ता सब मैंने बना के उसको दे दिया, पनीर के पराठे बना दिए थे और अपना भी हो गया है। अब बस ये सारा सामान लगाना रह गया है और पता है ऐसा रहता है थोड़ी थोड़ी देर बैठ के जैसे बात कर लूँ या फिर बैठ जाऊँ, बच्चों के बिना भी अजीब सा लग रहा है, बच्चे नहीं है ना घर पे इतने अकेले, बहुत टाइम के बाद आज अकेली रही हूँ तो चलिए मैं भी कर लेती हूँ अपना काम ये। ये वीडियो मेरा एक दिन पहले का है, मार्केट गए थे मैं और ईशू तो यहाँ पे देख सकते हैं आप दीपावली पे बहुत सुंदर मार्केट सजा हुआ है।
बस आ जाओ।
और यहाँ पर भी देख सकते हो मार्केट में सच में बहुत ज़्यादा भीड़ है, करवा चौथ उधर हुई अष्टमी और आगे दीपावली आने वाली है। और एक तरफ़ से थोड़ा सा ये खुला है इस साइड से जैसे हम आगे जाने वाले थे तो अच्छा खासा ट्रैफ़िक जाम हो रखा है ये। घंटा घर का वीडियो है तुराब नगर के पास का ही, लेकिन यहाँ से मैं और ईशू आगे नहीं जा पाए, हमें फिर दूसरे रास्ते से ही जाना पड़ा। और उसके बाद में यहाँ देखिए जो ईशू ने वो मंगाया था ना टीवी के लिए फायर स्टिक तो मैं फाइव स्टिक ही बोलना चाह रही थी, लेकिन फाइव पीछे, अरे पिंकू ने तो बात ही नहीं करने दी मम्मी से आज। <laughs> मैं ये कह रही, मैं कब आएगा तू? क्या मम्मी, वो कल आऊँगा। मैंने कहा, अम्मा को भी लेके आ जाना कि नहीं, अम्मा गंदी <laughs> मम्मी ने गुस्सा कर दिया ना कि मुझे बात नहीं करने दे रहा है तू। पूरा टाइम मेरे से बात ही करता रहा है, आप क्या कर रही हो, कहाँ बैठी हो? तो सारा सिस्टम इसका करके फिर उसके बाद कहाँ गड़बड़ हो रही है इसमें?
तो सिद्धू को बुलाएँगे सिद्धू जाने सिद्धू काम
मैं सिद्धू ने लगाया है ना अपने उसमें।
हाँ तो फिर सिद्धू को बुलाएँगे सिद्धू जाने सिद्धू काम
अभी हमारा सेटअप बॉक्स तो मतलब बेकार ही है, इसको उठा के रख रख देंगे पैक करके। बेकार क्या मतलब कभी ऐसा रह जाए कि ये दिक्कत करने लगे तो अपना सेटअप बॉक्स करा करके और टीवी और ये फायर स्टिक लगाई, यही सुने अब चेक करके देख रही है चलेगी या नहीं है खुद से ही। तो देखो क्या होता है, चलती है क्या। सारा ताम झाम ये सब फैला पड़ा है इधर बेड पे, चाकू छुरी, <laughs> ये इंची टेप मैंने सलवार कट करी थी और कैंची भी।
फ़ोन उठाएगा
अभी नहीं इसका सिस्टम सेट नहीं हो पा रहा है।
हेलो? तो मैंने ना फायर स्टिक मंगाई थी।
और यहाँ पे ईशु इसे लगा रही है पहली बार।
अब मैंने टीवी में तो कनेक्ट कर दी नीचे से लिखा रहा है कि उसके ना स्क्रीन पे नाम आना चाहिए फायर मेरी स्क्रीन पे नाम नहीं आ रहा।
वैसे तो सारा सेट लग गया है, लेकिन कहीं ना कहीं मिस्टेक हो रही है। जो यहाँ पे नो सिग्नल लिखा हुआ आ रहा है, लेकिन यहाँ पे फायर स्टिक लिखा आना चाहिए।
नहीं नो सिग्नल नो सिग्नल आ।
मगर कुछ देर के बाद में ये सब चालू हो गया था हमारा अच्छे से। और ये है रात का टाइम, गेट वगैरह लॉक कर रही हूँ। आज अपना वीडियो मैं यहीं पर एंड करूँगी, कल मिलूँगी, तब तक के लिए good night and bye bye, take care. आप सभी अपना और अपनी फैमिली का ध्यान ज़रूर रखिएगा, मौसम चेंज हो रहा है।